गुड मॉर्निंग एवरीवन भाई त्योहारों का सीज़न है और ऐसे में जब हमें अपनी स्किन बहुत ज़्यादा डल, ड्राई, रूखी, बेजान सी दिखती है ना तो हम भागते हैं पार्लर की तरफ़ और वहाँ पे हमारे ढेरों पैसे भी खर्च हो जाते हैं और केमिकल ट्रीटमेंट की वजह से कुछ दिनों बाद हमारी स्किन जो है ना और भी ज़्यादा डैमेज होना शुरू हो जाती है, काली पड़ जाती है, बुड्ढी नज़र आती है। तो उससे बेस्ट सॉल्यूशन मैं आपको बताती हूँ कि घर पे ही आप लोग फेशियल कर लीजिए। करवा चौथ आ रही है तो एक दिन पहले आप इस फेशियल को ट्राई करना और ये जो फेशियल मैं आज आपको बता रही हूँ, आपके घर पे किचन में मौजूद दूध से हम इसे करने वाले हैं। तो दूध तो सबके घर में होता ही है तो फटाफट से आप भी लेकर के आ जाइए और मेरे साथ साथ करना शुरू कर दीजिए। कैसे कैसे करना है, देखिए सबसे पहला जो स्टेप होता है, कोई भी फेशियल हो उसका सब, सबसे पहला स्टेप होता है क्लींजर का। और क्लींजर अगर आपका दूध से बना हुआ है ना तो इससे ज़्यादा बेस्ट आपके लिए और कुछ भी नहीं हो सकता। दूध में कैल्शियम, प्रोटीन भरपूर मात्रा में होते हैं, बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं और लैक्टिक एसिड भरपूर मात्रा में होता है जो कि आपकी स्किन को फेयर करने का काम करते हैं, आपके लिए एंटी एजिंग का काम करता है दूध। तो देखिए क्या करना है आपने, लगभग आधी जैसी चम्मच के करीब हम यहाँ पे दूध ले लेंगे। और दूध कौन सा लेना है आपको, कोशिश कीजिए कि आपका दूध बॉईल ना हो। मतलब जब आपके घर में दूध आता है ना तब थोड़ा सा आप अपनी स्किन केयर के लिए इतना सा मतलब एक गिलास लिया है, इसमें ये देखिए इतना सा मैंने लिया है, तो इसको आप फ्रिज में रख लीजिए। जब आपको फिर फेशियल करना है ना तो ठंडा ठंडा चिल्ड दूध के साथ कीजिएगा तो आपके लिए और भी ज़्यादा ये बेनिफिट देगा। बाकी अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, जो भी अवेलेबल है आपके घर में दूध आप उससे भी इसे कर सकते हैं। तो दूध को हम रख देते हैं अभी साइड। अब देखिए इसमें आपको क्या ऐड करना है। वैसे तो दूध अपने ही आप में एक बहुत ही बढ़िया क्लेंजर का काम करता है। दूध को आप बस यूँ ही कॉटन की मदद से अपने चेहरे पे लगा के छोड़ देना कुछ देर के लिए। थोड़ी देर के बाद अपने चेहरे को इस तरह से हल्के हाथों से मसाज करना, आप देखोगे कि आपके चेहरे से ना बहुत ज़्यादा गंदगी निकल रही है। तो इस तरह से दूध सारी गंदगी को खींच बाहर निकालता है। तो बहुत ही पावरफुल चीज़ है। एवरी नाइट सोने से पहले आप इसे क्लेंजर की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं और आप देखोगे कि आपकी स्किन बहुत बेहतरीन होती चली जाएगी। एक या दो दिन में स्किन अच्छी नहीं होती है, आप मुझसे भी पूछते हो तो देखिए रेगुलर आपको स्किन केयर करनी पड़ती है। अगर आप रेगुलरली नेचुरल चीज़ों को अपने स्किन पे इस्तेमाल करते रहते हो तो नतीजा आपकी बहुत ही चमकती दमकती हुई स्किन। अच्छा, तो यहाँ पे देखिए मेरे हाथ में है हल्दी। हल्दी आप देखिए प्योर हल्दी लीजिएगा, कस्तूरी हल्दी, अम्बा हल्दी या घर की शुद्ध हल्दी जो आपकी मतलब हम खाने में इस्तेमाल करते हैं ना, उनमें कई बार फूड कलर एडेड रहते हैं तो आपको नुकसान कर सकती है। और अगर ना है आपके पास शुद्ध हल्दी तो आप चाहे तो स्किप कर लीजिए, लेकिन लेना मतलब शुद्ध वाली हल्दी। तो ठीक है, हल्दी हमने ले ली। और हल्दी आपको पता ही है कि एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है हल्दी में, आपकी स्किन को फेयर करने का भी काम करती है, साथ ही अगर आपको पिंपल्स वगैरह होते रहते हैं तो उसे क्योर करने का भी काम करती है। तो हल्दी हमने इसमें ऐड कर ली, अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं ली थी, बस चुटकी भर हल्दी। देखिए हल्का सा आपके दूध का कलर जो है ना पीला हुआ है, बहुत ज़्यादा नहीं। अब इसमें एक और चीज़ आपने ऐड करनी है जो कि सोने पे सुहागे का काम करने वाली है। ये है मेरे हाथ में लेमन, और तीन चार बूंदें आप इसकी इसकी, इसमें ऐड करना, जैसे आप ऐड करोगे ना, जैसे दूध हमारा फटने लगता है ना तो लाइक वैसे ही हो जाएगा। बस आपको बिल्कुल वैसा ही चाहिए। बस फटाफट से इसको मिक्स कर लीजिए, अब आपने देरी नहीं करनी है और इसको आपने अपने चेहरे पे लगा लेना है इस तरह से। आप चाहें तो आप कोई वाइप या फिर कॉटन भी ले, ले सकते हो अगर आपसे अच्छे से नहीं लग रहा है तो। और इस तरह से टैप टैप करते हुए अपने चेहरे पे इसे लगाइए। पहले आपने इस तरह से टैप टैप करते हुए इसे लगाना है चेहरे पे, ताकि आपकी स्किन के अंदर तक जाए, चेहरे की गंदगी को अंदर तक खींच बाहर निकाले। फिर उसके बाद आप इसको थोड़ी सी सूखने देना, थोड़ी सी देर। मैं जल्दी जल्दी आपको बता रही हूँ, लेकिन आप थोड़ा सा टाइम अपने लिए ज़रूर निकालिएगा, तब आप ये फेशियल करना शुरू कीजिएगा, तभी आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। क्योंकि यहाँ पे टाइम की शॉर्टेज होती है, इतने सारे स्टेप्स हैं, तो मुझे कम से कम टाइम में वो कवर करने होते हैं। फिर आपने जैसे थोड़ा सा सूख जाएगा ना, फिर हल्के हाथों से इस तरह से मसाज करना है, जैसे मैंने बताया कि आपको फील होगा कि आपके चेहरे से गंदगी ना बाहर को निकल रही है। ऐसा नहीं भी करना होगा ना, तब भी आप अगर नहीं है ज़्यादा टाइम तो बस फटाफट से फिर आपने पहले तो इसको टैप टैप करते हुए ऐसे लगाया, फिर इसी कपड़े की मदद से अपने चेहरे को अच्छे से पोंछ लेना। ये हमारा क्लींजर का स्टेप हो गया। इसमें देखिए फेशियल करने जब बैठना है ना तो चेहरा आपका फेस वॉश करके ही आना है, लेकिन फिर भी आपने ये स्टेप करना ही करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब बारी आती है स्टेप नंबर टू की। इसमें हम स्क्रब करेंगे अपने चेहरे पे। स्क्रब करने के लिए आपने, मैं वही बाउल इस्तेमाल कर रही हूँ, आप भी वही बाउल इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो स्क्रब करने के लिए देखिए मैं क्या ले रही हूँ, यह है चावल का आटा। चावल का आटा जो है ना बहुत बढ़िया स्क्रब का काम करता है। अगर नहीं है आपके पास कोई दिक्कत नहीं, आप बेसन भी ले सकते हो, लेकिन चावल का आटा बहुत बढ़िया स्क्रब का काम करता है। स्टार्च इसमें भरपूर मात्रा में होता है और आप चाहे इसे ना जितना भी पीस लीजिए फाइन पाउडर की तरह, लेकिन फिर भी ना हल्का दरदरा सा ही आपको फील होता ही है। तो आपको ये ले लेना है, ठीक है। चावल का आटा ले लिया आधी चम्मच के करीब। अब देखिए इसमें आपने थोड़ा सा ऐड कर लेना है शहद। शहद ज़रूर ऐड कीजिएगा, इन केस अगर शहद नहीं ऐड कर सकते हो, नहीं है आपके पास या किसी कारणवश, तो आप इसमें थोड़ा सा कोकोनट ऑयल ऐड कीजिएगा आधी चम्मच के करीब। या तो आप आधी चम्मच कोकोनट ऑयल ऐड कीजिएगा या तो आप इसमें आधी चम्मच शहद का ऐड कीजिएगा। थोड़ी सी बूंदे नींबू के रस की ऐड करेंगे और फिर इसमें हम दूध दूध ऐड करके इसको अच्छा एक बढ़िया सा पेस्ट इसका तैयार कर लेंगे। ऐसा पेस्ट तैयार करना है जो आपके चेहरे पे इजीली आप मसाज कर सकें, ठीक है। बहुत ज़्यादा मतलब कि एक तो लिक्विड भी होना नहीं चाहिए और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए। तो अंदाजे से आप दूध को ऐड कीजिएगा अपने हिसाब से, ठीक है। देख मैं आपको भी बता देती हूँ कि कुछ इस तरह का होगा। जैसे आप इसको नीचे को ड्रॉप करें तो ये इस तरह से गिरना चाहिए, ठीक है। अब आपने लिया और इसको अब अच्छे हा, हल्के हाथों से इस तरीके से सर्कुलर मोशन में, ये देखिए इस तरह से लेंगे और हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में इस तरह से मसाज करते हुए अपने चेहरे पे लगाएंगे। बहुत ज़ोर ज़ोर से नहीं रगड़ना है।
बिल्कुल हल्के हाथों से आपने ये काम करना है। नोज़ एरिया पे, चिन एरिया पे, यहाँ पे हमें ब्लैक एंड वाइटेड की प्रॉब्लम होती है, तो यहाँ पे आप अपनी फिंगर टिप की मदद से नोज़ एरिया पे भी बहुत बढ़िया तरह से इसे मसाज कीजिए। अच्छी तरह से आपने मसाज करना है दो तीन मिनट के लिए और फिर उसके बाद आपने अपने चेहरे को या तो अपने ठंडे पानी से धो लेना है या तो आपने कोई ऐसे कपड़ा रख लीजिए अपने पास कॉटन का या वाइप रख लीजिए मेरी तरह, फिर उसकी हेल्प से आप इसे पोंछ लोगे। जो भी आपको सुटेबल लगे वो काम आप कीजिएगा। और फिर इसके बाद बढ़ते हैं स्टेप नंबर थ्री की तरफ। अच्छी तरह से अगर आप साफ कर रहे हो ना, कॉटन का कपड़ा ले रहे हो तो गीला कॉटन का कपड़ा लीजिएगा ताकि आपके अच्छी तरह से आपके चेहरे पे ना मतलब कोई भी चीज़ रहनी नहीं चाहिए, ठीक है। या तो फिर आप इजीली जाकर के अपने चेहरे को धो लीजिएगा। अब बढ़ते हैं स्टेप नंबर थ्री की तरफ। इसमें हमने क्या करना है, फेशियल मसाज करनी है। मसाज करने से पहले मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगी, अगर आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा डल है, बहुत ज़्यादा आपके चेहरे पे ब्लैक एंड वाइटेड है और बहुत ज़्यादा डेड स्किन है, तो आप क्या कर सकते हो, आप स्टीम भी ले सकते हो। लेकिन अगर आपको एक्टिव एक्ने है तो आपने स्टीम नहीं लेना है, तो आपको और एक्ने निकल आएंगे। तो अगर आपकी एक्ने नहीं है और स्किन बहुत ज़्यादा डल रूखी सी है तो आप स्टीम भी ज़रूर लीजिएगा। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो बस बर्तन में पानी बॉईल करके उसको अपने उस फेस को मतलब एक कॉटन से कवर करके उस तरह से लीजिएगा। फिर क्या होगा कि जो आपके नोज एरिया पे अगर बहुत ज़्यादा ब्लैक एंड वाइटेड है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। एक टूल आता है उसकी मदद से बहुत ईजिली निकल जाएंगे। अगर टूल की हेल्प नहीं लेनी है तो आप ईजिली मतलब इस तरह से प्रेस भी करोगे ना हाथों से तो बहुत ईजिली निकल जाएगा। तो इस तरह से आपने कर लेना है खुद से। और इसके बाद फिर आपको करनी है फेस की मसाज। तो फेशियल और स्टीम भी आपको बार बार नहीं लेना है। अगर आपने पिछले हफ्ते ही स्टीम लिया है तो भी नहीं लेना है, ठीक है। बाकी फेशियल आप कर सकते हो। अब देखिए क्या नेक्स्ट स्टेप है मसाज का। मसाज करने के लिए देखिए हमने क्या करना है। मैं यहाँ पे जस्ट अपने हथेली पे ही बना रही हूँ, आप अलग से कटोरी लेकर के उस तरह से भी तैयार कर सकते हो। क्या करना है, सबसे पहले तो आपको एलोवेरा जेल लेना है। यहाँ पे मैंने ले लिया लगभग आधी जैसी चम्मच के करीब, मतलब कुछ देर हमने अपने चेहरे को मसाज करना है बढ़िया तरह से, तो उस उसके अकॉर्डिंग आप लीजिएगा, ठीक है। तो ये हमने एलोवेरा जेल ले लिया और अब इसमें क्या करना है, हमने एक कैप्सूल ऐड कर लेना है विटामिन ई का। और ये जो विटामिन ई है आपको नियर बाई मेडिकल स्टोर में 20-25 या 30 रुपए की इतनी मतलब इजीली मिल जाती है। और ये ब्यूटी विटामिन के नाम से ही जानी जाती है, आपकी स्किन को गजब का ग्लो देती है और एकदम रिपेयर करके रख देगी। जिन लोगों की ड्राई स्किन है ना उनके लिए तो गजब का ग्लो आने वाला है। तो क्या करना है, इसके अंदर जितना भी ऑयल रहता है ना, इस तरह से हम उस ऑयल को इस एलोवेरा में लेंगे और फटाफट से, ताकि इधर उधर को ना निकल जाए। भाई बहुत फायदेमंद ऑयल है, तो इसको बढ़िया तरह से फिर आपने इस तरह से मिक्स कर लेना है, ठीक है। अब आपने मिक्स कर लिया, देखा आपने कि थोड़ा सा इसका कलर जो है ना एलोवेरा का थोड़ा सा वाइटिश में टर्न हो गया, ठीक है। अब देखिए थोड़ा सा आपने इसमें ऐड करना है दूध, बहुत ही सावधानी से ऐड कीजिएगा, बिल्कुल थोड़ा सा आपने ऐड करना है। अब क्या है, दूध ऐड करने से क्या हुआ, थोड़ा सा ये और लिक्विड हो जाएगा। ये देखिए मैं आपके सामने ही कर रही हूँ। तो ये देखिए थोड़ा सा और लिक्विड हो गया और ये बिल्कुल एकदम सीरम की कंसिस्टेंसी में आ गया और दूध के तो हमारी स्किन के लिए बहुत बहुत बेनिफिट है। तो इस तरह की जो सीरम्स होते हैं ना, ये बहुत ही ईजिली आपकी स्किन के पोर्स के अंदर तक पेनिट्रेट हो जाते हैं। हमारी स्किन में बहुत सारे पोर्स होते हैं जिनके माध्यम से ही तो पसीना बाहर निकलता है, तो पसीना बाहर निकलता है तो उसी तरह से जो हम प्रोडक्ट यूज़ करते हैं अपने चेहरे पे वो भी उन्हीं पोर्स के थ्रू हमारी स्किन के अंदर चले जाते हैं। जो बोलते हैं ना हम ब्लैक एंड व्हाइट हेड, तो वो भी जब हम मेकअप वगैरह करते हैं या धूल मिट्टी पॉल्यूशन में बाहर जाते हैं तो वो आपके पोर्स को ब्लॉक कर देते हैं और वही चीज़ फिर ब्लैक एंड व्हाइट हेड का रूप ले लेती है। तो टाइम टू टाइम अपनी स्किन की केयर करना, फेशियल करना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए तभी मैंने बोला कि एक दो दिन पहले आप ज़रूर कर लेना, फिर आपके चेहरे पे बहुत गजब का ग्लो आएगा। मतलब चाहे दिवाली है, कहीं आपको शादी पार्टी में जाना है या फिर करवा चौथ का मौका है, तो इस तरह से। बाकी फिर ये बहुत ही ईजिली आपकी स्किन के उन पोर्स के थ्रू आपकी डीपली आपकी स्किन के अंदर तक जाएँगे, स्किन को रिपेयर करेंगे और फिर आएगा वो गजब का ग्लो जो आप चाहते हो। तो इस तरीके से अगर आप इसको और थोड़ा लिक्विड करना चाहते हो तो और दूध इसमें ऐड कर सकते हो। तो उसके लिए आपने क्या करना है कि बाउल में लेना है। वैसे हैंड पे भी देखिए इतनी कंसिस्टेंसी में ये तैयार हो गया और बहुत ही गजब का मतलब ये सीरम की तरह बन के रेडी हुआ है। अब देखिए आपने इसको लगाना है चेहरे के ऊपर और फिर क्या करना है कि आपने चेहरे पे बढ़िया तरह से मसाज करनी है। मसाज करोगे तो ही आपकी स्किन के अंदर तक जाएगा, ऐसे आपकी स्किन के अंदर तक नहीं जाएगा। ये देखिए स्किन आपकी चमकना शुरू हो गई है, ये देखिए बिल्कुल ब्राइट होगी, एकदम गजब का ग्लो आपके चेहरे पे आएगा जब आप ये स्टेप करोगे। और अब देखिए बढ़िया तरह से थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन आपने इसको अच्छे से अपनी स्किन के अंदर अब्जॉर्ब होने देना है। इस तरह से कैंची सी बनाई और यहाँ पे ताकि आपकी जो डबल चिन की समस्या है वो खत्म हो जाती है। बाकी मैंने आपको बताया ही है कि इस तरह से अपने हाथों पे इसे अच्छी तरह से लगा लीजिए और यूँ आप इस तरह से मसाज करोगे ना यहाँ से, तो जितने भी चेहरे के रिंकल्स वगैरह हैं, आपकी कोई भी समस्या है वो आपकी बिल्कुल आपकी स्किन जो है ना एकदम टाइट हो जाती है। तो थोड़ा सा टाइम ज़रूर दीजिएगा और अगर कुछ नहीं आता है तो कोई बात नहीं, आपने इस तरह से बस सर्कुलर मोशन में मसाज करते जाना है। बस अपवर्ड डायरेक्शन में मसाज होनी चाहिए, डाउन को नहीं होनी चाहिए, बस इसी चीज़ का ध्यान रखना होता है। और मसाज करने में आपको कोई भी बड़े बड़े स्टेप्स फॉलो करने की ज़रूरत नहीं होती है। बाकी अगर आपको बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल है तो भी इस तरह से आप बस ऐसे सर्कल बनाते चलिए बढ़िया तरह से, एंटी क्लॉकवाइज भी बनाओ और क्लॉकवाइज भी बनाओ, तो इसी में आपकी ये जो क्रीम है अब्जॉर्ब हो जाती है और आप देखोगे कि आपके जो डार्क सर्कल है वो भी काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। तो इस तरह से करना है आपने। एंड फिर लास्ट में जो इम्पोर्टेंट स्टेप है वो है फेस पैक का, वो भी आपको जरूर करना है। उसके लिए क्या करना है चलिए फटाफट से देखते हैं। मैं यहाँ पे वही वाला बाउल ले रही हूँ जो मैंने स्टेप वन और स्टेप टू में लिया था।
क्या करना है आपको? आपको लेनी है ग्रीन टी। ग्रीन टी में एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में होते हैं। जब भी हम ग्रीन टी अपने चेहरे पे यूज़ करते हैं ना, आप खुद देखना यूज़ करके, आपकी स्किन में आपको खुद फील होगा कि कुछ हलचल सी हो रही है। तो ये आपकी स्किन को टाइट करने का भी काम करता है, मतलब एंटी एजिंग का भी काम करता है और स्किन लाइटनिंग का भी काम करता है। डार्क सर्कल बहुत ज़्यादा हो रहे हैं तो ग्रीन टी आप अपने चेहरे के मतलब उन डार्क सर्कल्स पे मतलब पेस्ट बना लीजिए इसका और ज़रूर लगाएँ। आप देखोगे कि कुछ ही दिनों में आपकी ये जो डार्क सर्कल की समस्या थी ना, वो ख़त्म होना शुरू हो जाती है। बहुत डिटेल में नहीं जाते हैं क्योंकि ऑलरेडी मैं आपके साथ ये फेस पैक शेयर भी कर चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखा होगा तो। तो क्या करना है, आपने आधी जैसी चम्मच के करीब ले ली हमने ग्रीन टी, जो पाउच वाली आती है आप वो भी ले सकते हैं, और अगर खुली वाली, मेरे पास एक खुली वाली थी, उसको मैंने थोड़ा सा पीस लिया ताकि इजीली ये फेस पैक में मिक्स हो सके। जो खुली वाली होती है ना, उसकी थोड़ा बड़ी बड़ी सी वो होती है, टी होती है, तो वो इजीली मतलब मिक्स नहीं होनी थी, इसलिए मैंने इसको मिक्सर जार में थोड़ा ब्लेंड कर लिया। अच्छा, सेकंड चीज़ आपको इसमें जो ऐड करनी है वो है, देखिए ओट्स का ये मैंने पाउडर तैयार किया है। ओट्स जो है ना हमारी स्किन के लिए बहुत बहुत फ़ायदेमंद है, तो आपको भी यही लेना है। और कितना लेना है, जितना आपने ग्रीन टी ली थी ना उतना ही आपने यहाँ पे ओट्स का ये पाउडर ले लेना है। बहुत गजब का ये फेस पैक तैयार होने वाला है, इसी तरह से आप भी इसे तैयार करना। अब देखिए क्या करना है आपने, आपने इसमें कुछ बूंदे डाल देनी है नींबू के रस की। सूट नहीं करता है कोई बात नहीं, आप टमाटर ले सकते हो, जिन लोगों को नींबू सूट ना करे वो टमाटर लेंगे। इसके बाद आपने थोड़ा सा इसमें शहद ज़रूर ऐड करना है। शहद नहीं ऐड करना हो तो आप इसमें ग्लिसरीन ऐड कर सकते हैं, ठीक है। जो भी आपके पास इजीली अवेलेबल होगा वो आप लीजिएगा, और ग्लिसरीन भी आपके पास होनी चाहिए भाई, सर्दियाँ आ रही हैं अभी, तो उसके लिए बहुत बेनिफिशियल रहता है। एंड फिर देखिए अब इसको एक बढ़िया सा एक थिक सा पेस्ट बनाने के लिए हमने लेना है, या तो आप मुल्तानी मिट्टी ले लीजिएगा या तो आप बेसन ले लीजिएगा। मैं यहाँ पे ले रही हूँ बेसन, ठीक है। एक चम्मच के करीब आपने बेसन लेना है, एक फेस के लिए काफ़ी रहता है। अगर आप साथ साथ में अपने हाथों और पैरों की भी केयर कर रहे हो, वही चीज़ सेम उसी तरह से आप अपने जैसे अपने फेस पे लगा रहे हो तो उसी चीज़ को अपने हाथों पे, पैरों पे या नेक पे लगा सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा कालापन आपको हो रहा है, बहुत ज़्यादा स्किन ड्राई हो गई है, रफ हो गई है, तो और एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है, मैनिक्योर पेडिक्योर बस इसी से आपका काम चल जाने वाला है। तो ठीक है, तो ये भी हमने ले लिया। अब देखिए इसमें आपने क्या करना है, अब आपने इसमें थोड़ा थोड़ा सा ऐड करते जाना है दूध। हल्दी भी ऐड कर सकते हो आप, लेकिन अगर आप किसी को डाउट रहे कि भाई कहीं चेहरा पीला ना पड़ जाए तो आप हल्दी को स्किप कर सकते हैं, क्योंकि हम ऑलरेडी पहले स्टेप में उसे कर चुके हैं। और अब देखिए थोड़ा थोड़ा सा इसमें हम दूध ऐड करते जाएंगे और एक बढ़िया सा थिक सा इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हमने इसका एक पैक तैयार कर लिया।
फेस पैक हो गया हमारा रेडी और अब इसको लगा लेना है अपने आपके आपके चेहरे के ऊपर। बस आपने अपने जो हमने फेशियल मसाज करी थी तो इसको अब रिमूव नहीं करना है, चेहरे को नहीं धोना है, इसी के ऊपर हम इसे लगा लेंगे।
और बढ़िया तरह से लगाएँगे इस पैक को अपने चेहरे के ऊपर। फिर हम क्या करेंगे, इसे छोड़ देंगे इसी तरह से जब तक ये खुद से सूखता नहीं है। और जब ये सूख जाएगा तो नॉर्मली आपने नॉर्मल वाटर से अपने चेहरे को धो लेना है। ट्रस्ट मी, बहुत गजब का ग्लो आएगा। और एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें कि आठ से दस घंटे तक आपने किसी भी साबुन फेस वॉश का इस्तेमाल नहीं करना है। कोशिश कीजिए कि रात के समय अगर आप ये काम करते हो ना तो वो टाइम आपका ईजिली निकल जाता है। फिर मॉर्निंग में आप जो मर्ज़ी मेकअप, आपका जो कुछ भी रूटीन रहता है वो आप कर सकते हैं।